पर आमंत्रित करेंगे माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी को।
बढ़ना। अब मैं बुलाता हूं माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी को। धन्यवाद योगी जी News18 को अपना समय देने के लिए। ये एक ऐसा सेशन है, ये एक ऐसा साक्षात्कार है जिसका इस समय पूरा देश इंतजार कर रहा है और इसके कई कारण भी हैं। निश्चित तौर पर आने वाले कुछ महीनों में देश का सबसे बड़ा विधानसभा चुनाव है उत्तर प्रदेश। कहते हैं 2024 का रास्ता 2022 के उत्तर प्रदेश के चुनाव से निकलेगा। इसीलिए यह प्रदेश भी महत्वपूर्ण है, यह चुनाव भी महत्वपूर्ण है। लेकिन पिछले कुछ दिनों में जो घटनाक्रम हुआ, इसलिए भी यह साक्षात्कार महत्वपूर्ण है क्योंकि पहली बार योगी आदित्यनाथ लखीमपुर के इंसिडेंट के बाद किसी टेलीविजन न्यूज चैनल पर अपनी बात रखेंगे। अभी तक हमने विपक्ष को सुना है, विपक्ष क्या कह रहा है, अभी तक हमने तमाम बातें सुनी है, तमाम वीडियो देखे हैं, लेकिन पहली बार योगी आदित्यनाथ क्या सोचते हैं उस वाक्य के बारे में, उनके मन की बात क्या है, उनके दिल की बात क्या है, उसको भी जानेंगे। लेकिन आज हम योगी आदित्यनाथ जिस कर्मस्थली से निकले, यानी गोरखपुर से, उस स्थान पे मौजूद हैं, क्योंकि हम पूर्वांचल के गोरखपुर में मौजूद हैं। योगी जी, अभिनंदन है आपका News18 में।
अवैसी धन्यवाद आपको। आप गोरखपुर में आए हैं। गोरखपुर में यश अवतार महायोगी भगवान गोरखनाथ की पावन धरती है और शारदीय नवरात्रि के द्वितीय तिथि में आपका और आपकी पूरी टीम का मैं यहाँ पर गोरखपुर वासियों की ओर से स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ।
ध-, धन-, धन्यवाद योगी जी। निश्चित तौर पर नवरात्रि का समय है, आप खुद उपवास पे रहते हैं, हम आपकी तस्वीरें देख रहे थे कि आप पूजा अर्चना भी करते हैं, तो मेरे दिल में एक सवाल आया कि आपकी लखनऊ अब गर्म स्थली है, अब आप लखनऊ में रहते हैं, वहां काम करते हैं, मुख्यमंत्री हैं, लेकिन मेरे मन में यह सवाल है कि मन में लखनऊ ज्यादा है या गोरखपुर ज्यादा है, दिल के करीब कौन है?
देखिए, मैं पांच बार गोरखपुर से सांसद रहा हूं और गोरखपुर की जनता ने मुझे पांच बार लगातार सांसद चुना है। जिस गोरक्षपीठ को मुझे यह अवसर प्रदान करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ, गोरक्षपीठ के प्रति यहाँ के आम नागरिक के मन में श्रद्धा का और सम्मान का जो भाव है, गोरक्षपीठ की परंपरा के प्रति जो अनुराग है वह हम सब के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है।
जी,
और गोरखपुर गोरखपुर है और लखनऊ लखनऊ है, इसलिए दोनों में कोई तुलना नहीं की जा सकती है। लखनऊ प्रदेश की व्यवस्था के संचालन का केंद्र है, गोरखपुर मेरी आध्यात्मिक ऊर्जा का केंद्र बिंदु है और मैं दोनों को साथ लेकर के चलता हूं। एक से ऊर्जा मिलती है और एक के माध्यम से लोक कल्याण के कार्यों को प्रदेश के 24 करोड़ लोगों तक पहुंचाने का एक हमारे पास सशक्त माध्यम बनता है और पूरी ईमानदारी और पूरी प्रतिबद्धता के साथ हम लोगों ने दमदार तरीके से प्रदेश सरकार की उपस्थिति गांव-गांव और घर-घर तक पहुंचाई है।
जब आप साढ़े चार साल पहले गोरखपुर से निकले थे और एक सांसद के तौर पर और फिर मुख्यमंत्री बने, जो लक्ष्य आपने एक साधा होगा कि मैं मुख्यमंत्री बन रहा हूं तो मैं इस लक्ष्य को प्राप्त करूंगा, उस लक्ष्य को कितने प्रतिशत आपने हासिल किया है?
पहले हर राजनीतिक दल अपना चुनाव घोषणा पत्र जारी करता है।
जी।
भारतीय जनता पार्टी ने 2017 में चुनाव घोषणा पत्र को घोषणा पत्र का नाम देने के बजाय उसका नाम लोक कल्याण संकल्प पत्र रखा था।
जी।
यानी हमें घोषणा नहीं करनी थी, बल्कि हमें एक संकल्प लेना था उत्तर प्रदेश को उसकी पहचान दिलाने का। उसके लिए हम लोगों ने कुछ घोषणाएं की थी और मुझे प्रसन्नता है कि 2017 के पहले भारतीय जनता पार्टी ने प्रदेश की जनता के सामने जो लोक कल्याण संकल्प पत्र प्रस्तुत किया था, उस संकल्प पत्र को हम लोगों ने अक्सर प्रदेश के अंदर लागू किया है और प्रदेश के अंदर एक बड़ी आबादी उससे लाभान्वित हुई है, उसके साथ जुड़ी है। प्रदेश अपने पुनः खोए हुए गौरव को प्राप्त किया है और उत्तर प्रदेश अब नए भारत का नया उत्तर प्रदेश है और मुझे लगता है कि उत्तर प्रदेश का हर नागरिक इस नए उत्तर प्रदेश पर गौरव की अनुभूति करता है।
निश्चित तौर पर कई काम हुए हैं, कई काम होंगे, लेकिन पिछले कुछ दिनों में एक विवाद भी बहुत ज़्यादा मीडिया में भी छाया रहा और उससे भारतीय जनता पार्टी पर भी बहुत सवाल खड़े हुए, आपकी सरकार पे भी बहुत सारे सवाल खड़े हुए। मैं lakhimpur kheri में जो वायलेंस हुई, एक, एक, एक एक्ट ऑफ वायलेंस हुआ, उसके संदर्भ में मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूं, क्या कहना चाहते हैं आप उस विषय पर?
देखिए, lakhimpur kheri की घटना ये दुखद और दुर्भाग्यपूर्ण है
जी,
और सरकार उसकी तह पर जा रही है। लोकतंत्र में हिंसा का कोई स्थान नहीं। जब कानून सबको सुरक्षा प्रदान करने की गारंटी दे रहा है तो कानून को हाथ में लेने का अधिकार किसी को नहीं,
चाहे वो कोई भी हो,
चाहे वो कोई भी हो। हमने तय किया, मैंने कहा कोई भी हो, कानून सबके लिए समान है और कानून सबके के साथ समान रूप से व्यवहार भी करेगा।
मंत्री हो, उसका बेटा भी हो।
लेकिन हाँ, ये माननीय उच्चतम न्यायालय के स्थापित रूलिंग है कि गिरफ्तारी के पहले आपके पास पर्याप्त साक्ष्य भी होने चाहिए। हम किसी व्यक्ति के आरोप पर अनावश्यक किसी को गिरफ्तार भी नहीं करेंगे, लेकिन हाँ, अगर कोई दोषी है तो उसको छोड़ेंगे भी नहीं, वह कोई भी क्यों ना हो। और ये संकल्प सरकार का संकल्प है, हम लोगों ने प्रदेश के अंदर यही किया। जिनके खिलाफ भी कार्रवाई हुई, जिनके खिलाफ भी साक्ष्य मिले, वह व्यक्ति कोई भी रहा हो, हमने उसके खिलाफ कार्रवाई करने में कोई गुरेज नहीं की। वह भले ही भारतीय जनता पार्टी का विधायक रहा हो या फिर विपक्ष का विधायक या किसी पद पर बैठा हुआ कोई व्यक्ति, हम लोगों ने इसमें कार्रवाई करने में कोई गुरेज कभी नहीं की है। और lakhimpur kheri की घटना में भी यही सरकार कर, करने कर रही है और यही कर की भी है।
देखिए, पिछले आ, कुछ दिनों में प्रियंका वाड्रा यहाँ थी, राहुल गांधी भी एक दिन के लिए इधर आए, भूपेश बघेल भी आए, चन्नी जो पंजाब के मुख्यमंत्री जी हैं वो भी इधर पधारे। लगातार नेता आते रह गए, जयंत चौधरी भी सीतापुर जाना चाह रहे थे, अखिलेश यादव भी सीतापुर जाना चाह रहे थे, लेकिन विपक्ष का आरोप है कि उन्हें रोक लिया गया क्योंकि BJP की सरकार केंद्र में और जो यूपी में बैठी है, यानी दिल्ली की सरकार और लखनऊ की सरकार कुछ गलत कर रही है, इसलिए छुपाना चाहती है,
देखिए देखिए हम कुछ भी नहीं छुपाना चाहते।
फिर जाने क्यों नहीं दिया गया?
हमारे पास जो तहरीर आई थी, हमने उस तहरीर के अनुसार मुकदमे दर्ज किए।
जी।
एक, इस प्रकार के मामलों में सरकार की पहली प्राथमिकता होती है शांति और सौहार्द बनाना है।
जी।
हमारे विपक्ष के जो मित्रगण हैं, ये कोई सद्भावना के दूत नहीं थे।
और इनमें से बहुत सारे चेहरे तो ऐसे हैं जो इस उपद्रव और इस हिंसा के पीछे भी शामिल होंगे। एक बार तथ्य सामने आने दीजिए। दूध का दूध और पानी का पानी हम सबके सामने रखेंगे।
BJP के प्रवक्ता ने कहा, BJP के एक नेता ने कहा और एक यूपी सरकार के मंत्री ने बोला कि ये पॉलिटिकल टूरिज्म के लिए आए हुए हैं।
नहीं, मैं वही कह रहा हूं ना, सवाल ये कोई सद्भावना के लिए वहां नहीं जा रहे थे।
जी,
मुझे एक बात बताइए, छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री अपने छत्तीसगढ़ को तो संभाल नहीं पा रहे हैं। छत्तीसगढ़ में पुलिस की गोली से कुछ किसान मारे जाते हैं, उनके प्रति उनके मन में कोई भी अनुराग नहीं, उनके प्रति कोई सहानुभूति नहीं, उन्हें lakhimpur kheri के बारे में कोई जानकारी नहीं। लेकिन अब चाकरी करनी है तो पीछे पीछे चलाए।
वो तो 50 लाख रुपए देके गए हैं।
इसी प्रकार से पंजाब के मुख्यमंत्री अपने पंजाब को संभाल नहीं पा रहे हैं।
जी, वो तो अभी बने हैं।
और मैं क्या कर रहा हूं ना, अभी बने हैं वहां संभाल नहीं पा रहे हैं, उसमें भी कौन डीजीपी होगा, कौन चीफ सेक्रेटरी होगा, अभी यही नहीं तय कर पा रहे। इससे बड़ा शर्मनाक क्या हो सकता है कि कोई मुख्यमंत्री इस बात के लिए तरस रहा है कि साहब डीजीपी कौन होगा, वो अपना डीजीपी नहीं बना सकता, अपना चीफ सेक्रेटरी नहीं बना पा रहा है। पंजाब के अंदर किसानों के साथ, पंजाब के साथ, पंजाब के नागरिकों के साथ जो व्यवहार हो रहा है उसको संभाल नहीं पा रहे हैं। अपने आंतरिक झगड़ों में वे इतने त्रस्त हैं कि उससे पिंड छुड़ाने के लिए उन लोगों ने, उन्होंने भी वही रास्ता अपनाया जो छत्तीसगढ़ ने अपनाया है। राजस्थान में जो हो रहा है, तो अपनी कमियों को छुपाने के लिए लोग केवल दूसरों के यानी घरों पर, अ, पत्थर फेंकने का कार्य करने वाले लोग हैं। मैं पूछना चाहता हूं इन लोगों से, राहुल जी से भी और प्रियंका जी से भी, मार्च 2020 से कोरोना से प्रदेश भी और देश भी त्रस्त है। उत्तर प्रदेश देश की आबादी का सबसे बड़ा राज्य है। मैं अखिलेश जी से ही पूछना चाहता हूं यह प्रश्न, 24 से 25 करोड़ की आबादी उत्तर प्रदेश में रहती है। कोरोना हमारे लिए सबसे बड़ा क्रिटिकल पॉइंट था, क्योंकि इतनी बड़ी आबादी
जी।
और हम ये भी जानते थे कि इस महामारी के बाद जो पलायन होगा अन्य राज्यों से, उत्तर प्रदेश उससे सबसे ज्यादा प्रभावित होने वाला है। मैं पूछना चाहता हूं कि कांग्रेस हो, सपा हो, बसपा हो या कोई भी राजनीतिक दल हो, इन लोगों में से कितने ऐसे राजनेता थे जो आज जो ये पॉलिटिकल टूर कर रहे हैं, ये पॉलिटिकल टूर की बजाय उस समय उत्तर प्रदेश की जनता के सुख दुख में कितने लोग सहभागी बने थे। इनमें से कोई नेता मुझे बताते दें किसी जिले का दौरा किया हो,
वो कह रहे हैं अब हम सहभागी बनने के लिए आए थे तो हमें रोक दिया गया।
किसी मैं वही पूछना चाहता हूं ना।
प्रियंका जी से तो सर्किट हाउस में कह रहे हैं झाड़ू भी लगवा दिया गया।
देखिए, जनता उनको उसी लायक बनाना चाहती है और जनता ने उसी लायक उनको बना दिया है। सवाल यह है कि इन लोगों के पास उपद्रव करने और नकारात्मकता फैलाने के सिवाय कोई कार्य नहीं। कोरोना कालखंड में इनके किसी के दर्शन नहीं हुए। उत्तर प्रदेश में जब हर व्यक्ति जीवन और जीविका के बीच में जद्दोजहद कर रही थी, तब केंद्र और प्रदेश सरकार ही उनके साथ खड़ी थी।
जी,
भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता ही उनके साथ खड़ा था। तब इन राजनीतिक दलों के या इनके नेताओं का या इनकी स्वयं की उपस्थिति कहीं नहीं थी, जीरो थी। और ये मार्च 2020 से लेकर के मैं कह सकता हूं कि अक्टूबर 2021 के बीच में भी यही स्थिति थी। लेकिन अचानक उनकी नींद खुली, उनको लगा कि lakhimpur kheri एक बहाना है, लेकिन ऐसा नहीं हो पाएगा। उत्तर प्रदेश की जनता, उत्तर प्रदेश की जनता, देखिए सरकार की प्राथमिकता होती है शांति और सौहार्द बनाना पहले, सरकार ने वही किया।
लेकिन क्या आपको लगता है जी,
ये किसी ये सद्भावना के दूत नहीं थे, ये दुर्भावनापूर्ण तरीके से वहां पर विद्वेष और वहां पर आपसी वर्ग संघर्ष की स्थिति पैदा करना चाहते थे, जो हम प्रदेश के अंदर नहीं होने देना चाहते थे और कतई नहीं होने देंगे। तीसरा, इन लोगों के जाने के बाद पब्लिक की जो प्रतिक्रिया थी, पीड़ितों की जो प्रतिक्रिया थी, ये भी आपने देखा होगा। सबने बहुत तीखी प्रतिक्रिया व्यक्त की थी कि सरकार ने हमें मदद की है, सरकार के कार्यों से हम पूरी तरह संतुष्ट हैं, कृपया हमारे मामले में राजनीति न की जाए। ये पीड़ित परिवारों ने स्वयं कहा या सभी पक्षों ने इस बात को कहा।
लेकिन वो क्या उनका उनकी दलील थी, मैंने सवाल पूछे उनसे भी, उनकी दलील थी कि हम तो दुख बांटने के लिए जाना चाहते थे, किसी के यहाँ मौत होती है तो दुख बांटने जाया जाता है, अगर हम मदद करना चाहते हैं यूपी, यूपी के अंदर लखीमपुर में कुछ, आपके सवाल वाजिब है। कवर्धा में जो आ, आ, जिसे कहते हैं एक धार्मिक संघर्ष हमें देखने को मिल रहा है छत्तीसगढ़ के अंदर, वो एक बड़ा इंसिडेंट हुआ है, उसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन उनका कहना था कि अगर हम लख, लखीमपुर में किसी की मदद कर रहे हैं तो BJP वालों को तकलीफ क्यों हो रही है?
नहीं, सवाल यह है कि आप अपने कवर्धा को क्यों नहीं संभाल पा रहे हैं? क्या वहां सहानुभूति व्यक्त करने के लिए गए? जिन किसानों को गोली से वहां भूना गया छत्तीसगढ़ में, क्या उनके साथ ये कभी खड़े हुए? उनके साथ तो कभी नहीं खड़े हुए।
पर यहाँ आप जानते हैं प्रियंका वाड्रा हैं और प्रियंका वाड्रा महासचिव हैं, इस एक ये भी कारण हो सकता है। सिद्धू भी आ रहे थे दस हजार गाड़ियों के साथ।
इन लोगों, ये लोग कोरोना कालखंड में भी आ सकते थे।
कोरोना में जब प्रथम लहर कोरोना की आई थी तब भी लोग आ सकते थे। 40 लाख प्रवासी कामगार उत्तर प्रदेश के अंदर आए, उनके प्रति भी इनकी सहानुभूति होनी चाहिए थी। तब नहीं, तब झूठे हमें 1000 बसेज के नंबर दिए थे कांग्रेस ने, तो उन बसेज को बॉर्डर पे लगाना है प्रवासी कामगार और श्रमिकों को सुरक्षित घरों तक भेजने के लिए। तो हमने विभिन्न जनपदों के आरटीओ को भेजे कि भाई आपके जनपद से संभवतः ये बसेज होंगी, आप इसको देखिए, कंफर्म करिए कि ये बसेज हैं। अब आश्चर्य करेंगे वो बसेज नहीं थी, जो कंडम ट्रक थे या स्कूटर के नंबर थे, स्कूटर के नंबर दे दिए थे हम लोगों को बस के नाम पर।
जी।
इतना भज्जा भद्दा मजाक प्रदेश की जनता की और उन पीड़ित बंधुओं की की जा रही थी जो अपनी रोजी रोजगार छीनने के बाद प्रदेश के अंदर वापस आ रहे थे। ये कांग्रेस कर रही थी, कोई और नहीं कर रहा था। क्या कांग्रेस का नेतृत्व तब सोया हुआ था ये देखने के लिए? तब क्यों नहीं उन्होंने इस चीज को इस, इसमें उन्होंने ये, ये, उस समय इस प्रकार की छोटी हरकतें क्यों कर रहा था कांग्रेस का नेतृत्व? बहुत शर्मनाक हरकतें थी इन लोगों की। ये लोग तो जीवन के साथ खिलवाड़ करने वाले लोग हैं।
वो कह रहे हैं कि मंत्री के, क्योंकि गृह राज्य मंत्री हैं अजय मिश्र टेनी, उनके सुपुत्र इसमें इन्वॉल्व हैं, उनको बचाने के लिए सारी कवायद हो रही है। कई सारे वीडियोस भी सामने आए हैं मुख्यमंत्री जी।
देखिए, हमने देखिए कोई वीडियो अभी तक इस प्रकार का नहीं, हमने तो नंबर भी जारी किया है कि अगर किसी के पास कोई साक्ष्य है तो इस पे अपलोड करें।
जी।
और हमने कहा ना, दूध का दूध और पानी का पानी होगा, अन्याय किसी के साथ नहीं होगा, कानून को हाथ में लेने की छूट भी किसी को नहीं दी जाएगी, लेकिन किसी के दबाव में भी कोई कार्रवाई नहीं होगी।
क्योंकि अजय मिश्रा के घर एक नोटिस चस्पा कराया पुलिस ने कि आशीष मिश्रा हाजिर हों, वो अभी तक हाजिर हुए नहीं है, अभी तक ऐसी जानकारी नहीं आई है कि वो हाजिर हुए हैं। क्या आशीष मिश्रा फरार है, ये मान सकते हैं?
देखिए, पुलिस की ओर से एक एसआईटी गठित की गई है और एक जुडिशियल कमीशन भी गठित किया गया है।
जी।
जुडिशियल कमीशन इस बात को लेकर पूरी घटना की कारणों की जानकारी के, के कारणों के बारे में उसकी छानबीन करेगा और एसआईटी सीनियर अधिकारी, इसमें डीआईजी स्तर के अधिकारी हैं, एडिशनल एसपी स्तर के अधिकारी हैं, एसपी स्तर के अधिकारी हैं, ये अधिकारी इस पूरे मामले में इसकी तह तक जाएंगे और उन सभी वांछितों को जिनके नाम दिए गए हैं, जिनके वीडियोज आ रहे हैं, जिन पर ये कंफर्म हो गया कि अपराधी थे, उनकी गिरफ्तारी शुरू हो चुकी है।
जी।
कल कुछ गिरफ्तारी हुई है, आज भी कुछ गिरफ्तारियां होनी संभवतः हुई होंगी। पूछताछ की जा रही है। साक्ष्य जिनके खिलाफ पुख्ता साक्ष्य मिलेंगे उनकी गिरफ्तारी होगी और उनके खिलाफ बहुत सख्त कार्रवाई होगी।
मैं इस घटना पर आपसे आखिरी सवाल पूछ रहा हूं। आरोप ये है कि अजय मिश्रा टेनी ने खुद भड़काऊ भाषण दिए, थम्स डाउन जिसे कहते हैं, इस तरह से दिखाया, इसलिए किसान भड़क गए। और फिर उसके बाद जो हुआ जिसमें तीन BJP के कार्यकर्ता भी गए, बहुत दुख की बात है कि एक पत्रकार की भी जान चली गई और बहुत दुख की बात है चार किसान भी नहीं रहे। क्या आपको लगता है कि गृह राज्य मंत्री को भी रिस्पॉन्सिबल होना चाहिए था?
देखिए, पॉलिटिकल भाषण और थ्रेट दोनों में अंतर होता है। पॉलिटिकल भाषण राजनीतिक मंचों से होता है और केवल यह BJP का कोई नेता ही दे रहा हो ऐसा नहीं है, तमाम अन्य नेता देते हैं, कांग्रेस की सरकारें वो भी देते हैं और भी देते होंगे। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप किसी की हत्या कर लें। आपको लगता है किसी ने गलत किया है, उसके लिए अलग-अलग मंच हैं, आप कंप्लेंट कर सकते हैं, आप उसके माध्यम से वो करेंगे, लेकिन कानून को हाथ में लेने का अधिकार किसी को नहीं है।
क्योंकि कांग्रेस इसको या फिर विपक्ष इसको इसलिए मुद्दा बना रहा है क्योंकि अजय मिश्रा टेनी ने बोला, सिर्फ उन्होंने नहीं, हरियाणा के मुख्यमंत्री ने भी कुछ दिन पहले किसानों को बोला था कि हम इनको देख लेंगे। तो इस संदर्भ में इसको जोड़ के देखा जा रहा है कि BJP धमका रही थी किसानों को।
देखिए, सब धमकाने की बात नहीं भाई, ये सभी सभी मामले पॉलिटिकल बयान है। पॉलिटिकल बयान देश काल और परिस्थिति के अनुरूप व्यक्ति दे देता है, उसको इतनी गंभीरता से नहीं लिया जाना चाहिए। प्रयास होना चाहिए कि हम कोई ऐसा बयान न दें, लेकिन अगर आता है तो वह उसका कोई मायने नहीं होता, आप उसका खंडन कर दीजिए जी। आपको बुरा लगता है आप भी बोल दीजिए, क्या मतलब है इसका। लेकिन उसकी आड़ पे हम क्या किसी निर्दोष व्यक्ति की जान ले लेंगे? राह चलते हुए राहगीरों पर हमला कर देंगे?
पर अब अब विपक्ष अड़ गया कि अजय मिश्रा टेनी का इस्तीफा होना चाहिए, क्या कहना चाहते
देखिए, विपक्ष की तो मांग बहुत सारी चीज होती है, मेरिट के आधार पर जो होगा वही कार्य सरकार करेगी।
जी? मैं बढ़ता हूं आगे, साढ़े चार साल के आपके काम की बात कर लेते हैं। कुछ महीनों बाद चुनाव होने वाले हैं। विपक्ष कहता है कि सरकार अपनी उपलब्धियां तो बहुत गिनाने की कोशिश करती है लेकिन लिस्ट डाउन नहीं करा सकती। अखिलेश जी कहते हैं कि एमओयू तो बहुत साइन किए, पैसे कोई आते नहीं है, ये सिर्फ फीते काटने का काम करते हैं हमारा।
देखिए, अखिलेश जी को जब फुर्सत हो ये सब जानने पढ़ने की, 12 बजे सो के उठेंगे, 2 बजे तैयार होंगे, 4 बजे अपने मित्र मंडली के साथ बैठ जाएंगे, 6 बजे फिर साइकिलिंग के लिए निकल जाएंगे, तो पॉलिटिकल कार्यों के लिए कहाँ फुर्सत है। बड़े बाप के बड़े बेटे हैं, तो स्वाभाविक रूप से उनकी अपनी ज़िंदगी है, उनकी अपनी कार्य पद्धति है, ये देश और दुनिया से उनको क्या मतलब है? वो तो
पर उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा मैं सुबह चार बजे उठता हूं, मैं भी ध्यान लगाता हूं, पूजा करता हूं।
तो इसीलिए तो ध्यान लगाते लगाते जनता ने उनको कहाँ पहुंचा दिया है, ये तो हर व्यक्ति जान रहा है। ये ध्यान लगाने का ही परिणाम है। कहाँ ध्यान लगा रहे थे हर व्यक्ति जानता था। जब प्रदेश के अंदर संकट आता था तो ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड नजर आता था उनको, तो इसलिए ध्यान लगाते लगाते जनता वहां पहुंचा दी है। अभी
उनका कहना है कि घूमने का शौक है, इसमें घूमने पे क्यों योगी जी भी घूमा करें।
तो इस, इस हम मना कहाँ कर रहे हैं जी?
जी।
घूमने के लिए कौन रोक रहा? आप ऑस्ट्रेलिया में द्वीप खरीदे होंगे, द्वीप में रहिए ना, आराम की, ऐसो आराम की जिंदगी चाहिए, कौन आपको रोक रहा है? भगवान चाहे, मैं तो चाहूंगा कि जिंदगी भर वह ऑस्ट्रेलिया के किसी द्वीप में मटर गश्ती करें, यूरोप में जाकर के अपनी छुट्टियां मनाएं, खूब फुर्सत के साथ मनाएं।
तो आपको छुट्टी मनाने में तकलीफ है, मतलब आपको लगता है
मुझे कोई तकलीफ नहीं है। मुझे क्यों तकलीफ होती है? मुझे तो प्रसन्नता होगी कि हमारा उत्तर प्रदेश का एक व्यक्ति अब प्रवासी भारतीय हो गया है ऑस्ट्रेलिया में।
आप, आपका छुट्टी का मन नहीं करता, आप, आ, आप छुट्टी पे नहीं जाते?
नहीं, मैं देखिए, मैं अगर मुझे छुट्टी लेनी होती
जी।
तो मैं सार्वजनिक जीवन में नहीं आता। लोक कल्याण का पथ छुट्टी का पथ नहीं है। अपने कार्यों के माध्यम से, अपने पुरुषार्थ के माध्यम से आम जन की सेवा ही हमारी संतुष्टि का आधार होता है। अगर आम जन की थोड़ी भी सेवा कर लेते तो मान लेते हैं कि हाँ कुछ किया है। व्यक्तिगत जीवन हमारा कुछ, हमारा कुछ भी नहीं होता है, कोई मायने नहीं रखता है, और न हम व्यक्तिगत जीवन में कोई भी इस प्रकार की चीज़ों को कोई इस प्रकार, कोई इस प्रकार का स्पेस रखते हैं।
आपकी सरकार का एक बड़ा दावा है और 2022 में जिसको BJP चुनाव में भी लेके जाएगी, आपने भी कई बार क्या है, BJP के पदाधिकारियों ने भी कई बार बोला है कि कानून व्यवस्था पे हमने बहुत काम किया है, लेकिन पिछले कुछ दिनों पर मैं आपको कानून व्यवस्था के मुद्दे पे बहुत घेरने का प्रयास हो रहा है। अखिलेश यादव कहते हैं कि यहाँ ठोक तंत्र की सरकार चल रही है, हाल ही में गोरखपुर में जो इंसिडेंट हुआ उसको भी उन्होंने गिराया, क्या कहना चाहते हैं आप?
देखिए, जो आपकी सबसे बड़ी उपलब्धि होगी, हमले भी उसी पे होंगे। पब्लिक जिसको अप्रिशिएट कर रही है और जो आपकी छवि को बदल रहा है, हमले उसी पे होंगे। उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था देश के लिए एक नज़ीर बनी है, एक स्थापित सत्य है, साढ़े चार वर्ष का एक स्थापित सत्य है।
जी।
हर व्यक्ति इस बात को स्वीकार करता है। हाँ, इसके बीच में कुछ दुर्भाग्यपूर्ण घटनाएं घटित हुई हैं और सरकार उसमें भी जीरो टॉलरेंस की नीति के तहत ही कार्य कर रही है।
पर गोरखपुर के मामले में तो पुलिस ने ही कर दिया, क्या आपको?
मैं क्या कर रहा हूँ ना, पूरी इसके लिए हम लोगों ने जांच ट्रांसफर की है, हर स्तर पर कार्रवाई की रही कर रही है।
जी।
हमने सीबीआई को भी इसके लिए लिख के भेजा है और आप चिंता मत करिए, एकदम प्रभावी कार्रवाई होगी।
अखिलेश जी कहते हैं कि हमें बताना पड़ता है फिर ही कार्रवाई होती है,
पता नहीं क्या आवश्यकता नहीं, उनसे पहले कार्रवाई हो चुकी होती है। अखिलेश जी तो जब सो के उठते हैं तब तक कार्रवाई हो चुकी होती है।
और ठोक तंत्र की सरकार आई है तो आप पे बहुत बड़ा ब्लेम लग रहा है बार बार कि आप सबको ठोक देते हैं, ऐसा क्यों?
देखिए, विपक्ष की पीड़ा यही है कि जिन पेशेवर अपराधी और माफियाओं को ये लोग गले लगाते थे, जो यहाँ के गरीबों का, यहाँ के व्यापारियों का या सार्वजनिक संपत्ति को जबरन हड़पते थे, उसको अपना जन्मसिद्ध अधिकार मान लेते थे, आज उन पेशेवर अपराधी और माफियाओं को जेल के अंदर भेज दिया गया है या वे प्रदेश छोड़ करके जा चुके हैं या कहीं और जा चुके हैं। तो स्वाभाविक रूप से इसमें इनका परेशान होना स्वाभाविक है। तो उनकी परेशानी जब वो इस बात को कहते हैं तो इस उनके चेहरे की लकीर को पढ़ करके आप बोल सकते हैं कि आखिर इनकी पीड़ा कहाँ झलक रही है।
मैं एक आपको आंकड़ा बताता हूं, जो असद ओवैसी साहब हैं, आपको बहुत प्रेम करते हैं वो। ओवैसी साहब ने कहा कि ऐसी ठोक तंत्र की सरकार है कि 35% जो टोटल, टोटल एनकाउंटर हुआ उसमें 35% तो मुसलमानों को ठोक दिया इन लोगों ने।
ओवैसी साहब को बोलना चाहिए, एक कश्मीर में जो हो रहा है ना, कभी वहाँ भी सहानुभूति व्यक्त कर देते तो लोग उनको नेता मानते हैं। आपको लगता नहीं कश्मीर में क्या हो रहा है?
बिल्कुल बहुत ही दुखद घटना है जिस तरह से चिन्हित करके धर्म के आधार पर,
चिन्हित कर करके हिंदू और सिखों को निशाना बनाया जा रहा है। जो lakhimpur kheri में हिंदू और सिखों को लड़ाने का कुत्सित प्रयास कर रहे हैं ना, इनको कश्मीर का आईना दिखाना चाहिए। वहां पर इनको तालिबान के कृत्यों का आईना दिखाना चाहिए। और प्रदेश के अंदर lakhimpur kheri के मुद्दे का राजनीतिकरण कौन कर रहे हैं? जो तालिबान का समर्थन काबुल में कर रहे हैं। ये वही चेहरे हैं, ये मिलते जुलते चेहरे हैं। यहां पर हिंदू और सिखों में वैमनस्यता पैदा करने का प्रयास कर रहे हैं। कश्मीर में हिंदू और सिखों की निर्मम हत्या को पर मौन होते हैं और काबुल में हिंदू, सिख और अन्य अल्पसंख्यक समुदाय पर होने वाले अत्याचार पर ये लोग तालिबान का बेश्रमी के साथ समर्थन करते हैं। तालिबान का लोकतंत्र समर्थक मानते हैं लोग। इससे ज्यादा शर्मनाक क्या हो सकता है? और इसीलिए सरकार सख्ती से इन लोगों से निपटती है।
क्योंकि हम, अ, कश्मीर की बात कर रहे हैं, कश्मीर में वाकई बहुत दुखद घटना हुई है जिसमें चिन्हित करके हिंदुओं और सिखों को, स्कूल टीचर्स थे वो जो बच्चों को भविष्य के लिए पढ़ा रहे थे, उनको चिन्हित करके मारा गया है। क्या आपको लगता है ये 1990 वाला दौर है जब कश्मीरी पंडितों को बाहर वहां से निकाला गया था?
देखिए, 1990 अब बहुत दूर जा चुका है। ये नया भारत है।
पर टारगेटिंग वैसी कुछ है।
वह एक घटना हो सकती है। अब वहां पर कोई भी कश्मीरी पलायन नहीं कर सकता कश्मीर से। आज भारत के अंदर एक मजबूत सरकार है, मोदी जी के नेतृत्व में, माननीय गृह मंत्री जी के नेतृत्व में आंतरिक सुरक्षा पहले की तुलना में कई गुना सुदृढ़ हुई है। जिसने किया है वो भुगतने को भी तैयार होगा, हो गया होगा, वो भुगतेगा भी। आज कोई ऐसा नहीं कर सकता।
आपने बड़ा महत्वपूर्ण पॉइंट बोला। आपने बोला कि लखीमपुर में एक प्रयास था हिंदुओं और सिखों को भिड़ाने का या फिर दंगे जैसी स्थिति थी। ऐसे बयान हमने देखे पीछे, अ, काफी नेताओं के भी आए, खासतौर पर BJP के। क्या आपको लगता है कि ये एक ढांचा है जिसके इर्द गिर्द, अ, घुमाना चाहता है, अ, कोई?
देखिए,
क्योंकि जब ये लखीमपुर की घटना हुई हमने देखा कि, अ, कनाडा से पन्नू जो कि, अ, खालिस्तान के लिए बहुत एक्टिव है, उसने भी बयान दिया कि योगी को घेर लो, नरेंद्र मोदी को घेर लो, वक्त आ गया है अब, ड्रोन लगाओ, ट्रैक्टर लगाओ।
देखिए, देखिए, मुझे लगता है कि गलतफहमी सबको दूर करनी चाहिए। ये उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश के अंदर हमारा संकल्प है सबको सुरक्षा देंगे, बिना भेदभाव के सरकार शासन की योजनाओं का लाभ सबको देगी, लेकिन तुष्टिकरण किसी का नहीं करेगी और सुरक्षा के साथ खिलवाड़ करने की छूट भी किसी को नहीं देगी। अगर कोई ये गलतफहमी में है कि उत्तर प्रदेश के अंदर हम घेराबंदी करके और आम जनजीवन को ठप कर देंगे या निर्दोष लोगों पे हमला करेंगे, तो फिर तैयार हो जाएं वो भी, हम तो तैयार हैं ही।
जी, आपने बोला कि हम बिना भेदभाव के काम करते हैं। अवैध धर्मांतरण का एक बहुत बड़ा खुलासा हुआ है, जिसे कहते हैं कि इसमें दिल्ली में भी गिरफ्तारियां हुई हैं, इसके लिंक, अ, विदेशों तक भी ज-, अ, जा रहे हैं। विपक्ष का आरोप है कि उपलब्धि गिनाने को नहीं है इस सरकार के पास, इसीलिए अवैध धर्मांतरण का एक नया खेल रच दिया गया है।
देखिए, ये प्रदेश की सुरक्षा एजेंसियों,
जी।
जो एजेंसियां प्रदेश की 24 करोड़ से 25 करोड़ की आबादी को सुरक्षा की पुख्ता व्यवस्था कर रहे हैं, उनकी कार्यपद्धति में प्रश्न खड़ा करना है। विपक्ष के पास मुद्दा नहीं है और वह अपनी नाकामयाबियों को छुपाने के लिए केवल आरोप प्रत्यारोप करती है।
अपनी अकर्मण्यता के लिए सरकार को घेरती, घेरने का प्रयास करती है।
जी।
धर्मांतरण के खिलाफ आज से दो वर्ष पहले, एक वर्ष पहले हम लोगों ने इसीलिए एक सख्त कानून बनाया था, क्योंकि ऐसी घटनाएं मिल रही थी, इस प्रकार की वारदातें हो रही थी और हम लोगों को लग रहा था आज अगर वो एक्ट नहीं होता, कानून नहीं होता, तो हम लोग इस पे प्रभावी कार्रवाई नहीं कर पाते।
मैं कुछ आपको बयान इस पे बताता हूं। मेरठ में मौलाना करीम सिद्दीकी की गिरफ्तारी हुई तो आम आदमी पार्टी के विधायक हैं अमानतुल्लाह खान, उन्होंने बोला मुसलमानों पर जुल्म जो है वो बढ़ते जा रहे हैं। असद ओवैसी ने बोला कि देखिए फिर टारगेट पे ले लिया गया। और इसी तरह के बयान समाजवादी पार्टी के सांसद के भी आए।
मैंने कहा ना, मैंने कहा ना, ये सब एक ही थैले के चट्टे बट्टे हैं, इनसे बहुत उम्मीद नहीं की जा सकती है। या हर उस कार्य का विरोध करेंगे जो उत्तर प्रदेश के हित में हो, देश के हित में हो। इन चेहरों के द्वारा उस हर कार्य का समर्थन किया जाएगा जो उत्तर प्रदेश के सामाजिक ताने बाने को छिन्न भिन्न करता हो, देश और प्रदेश की सुरक्षा के लिए खतरा हो, उसका ये लोग समर्थन करते हैं।
जी।
और जो यहाँ की एकता, अखंडता और सुरक्षा के लिए महत्वपूर्ण है, उन सभी का ये लोग विरोध करते हैं।
आरोप यह है कि अगर अवैध धर्मांतरण चल रहा था तो वो भी तो नाकामी सरकार की है कि कैसे चल रहा था।
देखिए, हमारे पास एक्ट नहीं था, हम कोई कार्रवाई करते थे, हमारी एजेंसियां कोई कार्रवाई करती थी तो उनको तत्काल छोड़ दिया जाता था, उनको पहले से ही उस प्रकार का प्रोटेक्शन प्राप्त था।
जी।
और जब इस प्रकार की एक घटना, दो घटना, तीन घटना सामने आती है तो सरकार को उस पर गंभीरता से विचार करना होता है कि भाई आखिर ये घटनाओं का कारण क्या है। एक संवेदनशील सरकार इसके प्रति पूरी तरह अवेयर होती है और उसी संवेदनशीलता का ही परिचय देकर के सरकार ने कार्रवाई की। एक्ट बनाया पहले, और पहले ऑर्डिनेंस लाए, फिर एक्ट बनाया, एक्ट बनाने के बाद फिर हम लोगों ने इस प्रकार की कार्रवाई को भी आगे बढ़ाया है। ये सरकार की नाकामयाबी नहीं, ये सरकार की कामयाबी है और सरकार की संवेदनशीलता है कि सरकार ने समय रहते कानून बना करके ऐसे तत्वों पर सख्ती से लगाम कसने की कार्रवाई को भी आगे बढ़ाया है।
अगर कोई अपनी मर्जी से धर्म बदल रहा है तब भी कार्रवाई हो रही है।
देखिए, मर्जी से ये नहीं होता, छल और छद्म के आधार पर आप ये नहीं कर सकते।
वो कह रहे हैं प्रेरित हो रहे हैं एक धर्म से लोग, तो क्या करें फिर?
कोई प्रेरित नहीं हो रहा है। आप लोभ और लालच, सेवा को आप धर्मांतरण के साथ जोड़ करके नहीं देख सकते, सेवा के माध्यम से सौदेबाजी नहीं कर सकते। और हमारा विरोध इसी बात को लेकर के है। एक सेवा होनी है, हम भी सेवा करते हैं, हम तो नहीं पूछते किसी की जाति, किसी का मत, किसी का मजहब। हम लोगों के धार्मिक स्थलों में हम लोग वहाँ पर फ्री में लंगर चलाते हैं, फ्री में हॉस्पिटल चलाते हैं। गोरक्षपीठ आज से नहीं 1932 से पूर्वी उत्तर प्रदेश में शिक्षा के केंद्र चलाती, पचास हजार बच्चे वहाँ पर पढ़ते हैं। हमने तो किसी की जाति, किसी का मजहब नहीं पूछा।
मैंने देखा बहुत ही,
आपके जो लखीमपुर के कांग्रेस के पूर्व सांसद थे नकवी, ये तो अपनी मंदिर की ही संस्था में पढ़े हैं। हमने तो नहीं पूछा कभी, कि पूछिए ना उनसे, तो कांग्रेस के सांसद रहे हैं, उनसे पूछा जाना चाहिए। क्या कभी किसी ने पूछा कि तुम किस जाति, किस मत और किसी किस मजहब के हो? हमने तो किसी से नहीं पूछा, क्योंकि ये लोक कल्याण में सेवा का एक माध्यम है। लेकिन सेवा को गोरक्षपीठ ने या ऐसी हजारों संस्थाएं हैं भारत के अंदर, धार्मिक संस्थाएं जो हिंदू धर्म से जुड़ी हुई हैं। आप किसी गुरुद्वारा में जाइए, किसी की जाति मत मजहब नहीं पूछा जाता, कोई भी लंगर में बैठ के भोजन पा सकता है, कोई सौदेबाजी नहीं। तो फिर ये सौदेबाजी, एक सेवा के नाम पे सौदेबाजी बंद होनी चाहिए,
आप करेंगे सौदेबाजी करके धर्म बदलवाना, धर्म, क्योंकि ये सिर्फ यूपी की समस्या नहीं है, ये दे, देश भर की।
ये पूरे देश की है। दूसरा,
अभी कवर्धा में जो जो वायलेंस हुई है वो भी धर्म परिवर्तन के नाम पर हुई है, धर्मांतरण के नाम पर हुई है।
तो यही तो हम कह रहे हैं, यही तो फुर्सत नहीं छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री को कि वह इसकी तह में जा सके, क्योंकि अगर ये लोग सत्ता का संचालन ईमानदारी से करें तो इनको एहसास हो कि वास्तव में यहां पर देशद्रोही एक कार्य हो रहा है, इस भारत विरोधी, हिंदू धर्म विरोधी और सुरक्षा के लिए जो बात में खतरा होगा, जो यहाँ की रिलीजियस डेमोग्राफी के लिए खतरनाक होने जा रहा है, उस पर सोचने की फुर्सत होती तो वे लोग उस पर चिंतित होते। लेकिन जिनको केवल चाकरी करनी होती है, वे लोग फिर केवल अपनी कुर्सी बचाने के लिए ही देश की सौदे, देश की सौदेबाजी करते हैं। और इस प्रकार की, यानी उनके लिए राजनीति सेवा का माध्यम नहीं होता है, अपनी कुर्सी बचाने का, चाकरी करने का एक माध्यम होता है।
जी,
और दुर्भाग्य है ये लोग वही कर रहे हैं। इन लोगों को इस सब पर जाने की फुर्सत नहीं। दूसरा, दूसरा पहलू, दूसरा पहलू इसका है, वह है छल और छद्म के नाम पर।
क्या पूरे देश के लिए कानून आना चाहिए? जी
अगर आपका नाम अशरफ है तो आप अशरफ ही रखिए, आप अपने को अनिल मत बताइए। ये पप्पू टप्पू रामू के नाम पर अपने को जो है भ्रम की स्थिति पैदा मत करिए, क्योंकि आज कहते हैं साहब मेरा नाम जो है, आज तो कहते हैं कि जो है आज, आज जो है वो कहते आज अपने को जो है उपनाम लगा करके या हिंदू नाम रख करके पहले बहकाते हैं और फिर ये लफ्ज़ जिहाद, और इसी के खिलाफ सख्त कानून हमने प्रदेश के अंदर इसके खिलाफ भी बनाया है। और ये मैं आज पहली बार नहीं बोल रहा हूँ, 2009 में केरल हाई कोर्ट ने
बिल्कुल, आपने कई बार
वहां की सरकार को आदेश दिया था कि लव जिहाद एक खतरनाक ट्रेंड है, ये केरल जैसे स्टेट को इस्लामिक स्टेट बना देगा, सतर्क हो जाइए।
और लव जिहाद का, लव जिहाद शब्द का इजाद मैं अपने व्यूअर्स के लिए बता रहा हूं, ये केरल की एक चर्च ने किया था, ये किसी, ये किसी और ने नहीं किया था।
मैं वही कह रहा हूं, एक न्यायपालिका ने इस बात को कहा, कर्नाटक में भी यही बात हुई थी उस समय 2011 में। उस सब के बावजूद भी अगर ये लोग अपने कानों में तेल डाल करके चुपचाप सोए हुए हैं तो ये लोग देश के साथ धोखा कर रहे हैं। हम धोखा नहीं होने देंगे और इसलिए हम लोगों ने सख्ती के साथ राज्य सरकारों को आंतरिक सुरक्षा यानी राज्य कानून व्यवस्था राज्य सरकार का विषय है और राज्य सरकार को इसमें चिंतित होना चाहिए और राज्य सरकारें इस पर कार्य करेंगे तो अच्छा रहेगा।
क्या पूरे देश में धर्मांतरण को लेकर कानून आना चाहिए? जी जी। धर्मांतरण को लेकर पूरे देश में कानून आना चाहिए?
मैंने कहा ना, ये कानून व्यवस्था राज्य का विषय है, राज्य सरकार को इसके मामले में स्वयं चिंतित होना चाहिए और जहां उनको लगता है कि कदम उठाने हैं वहां पे कार्रवाई भी उनको करनी चाहिए।
जी।
और मैं चाहूंगा कि कम से कम छत्तीसगढ़ इस मामले में के प्रति संवेदनशील बने और राजस्थान को इसके प्रति संवेदनशील बनना चाहिए।
एक जी एक आईएएस अधिकारी हैं जिनका नाम है इफ्तिखारुद्दीन, उनका एक वायरल वीडियो सामने आया, हालांकि इसकी जांच हो रही है। आरोप है कि आ, वो भी धर्मांतरण का साइलेंटली काम कर रहे थे और ओवैसी कह रहे हैं क्योंकि वो मुस्लिम अधिकारी हैं उनको टारगेट पे ले लिया जा रहा है।
देखिए, उसके लिए हम लोगों ने पहले से ही एक डीजी स्तर के अधिकारी की अध्यक्षता में एक एसआईटी गठित की है। एसआईटी इस पूरे मामले की सभी वीडियोज की पूरी विवेचना कर रही है, उसकी जांच कर रही है। तथ्य सामने आने दीजिए। अगर कोई व्यक्ति अपने धर्म के बारे में मात्र बोल रहा है तो वह धर्मांतरण नहीं, लेकिन अगर उसकी आड़ में वह किसी को, किसी धर्म को गाली दे करके और फिर अवैध धर्मांतरण की कृत्यों में लिप्त है तो सरकार उस मामले में कठोर कार्रवाई भी करेगी, करने में कोई संकोच नहीं करेगी।
asaduddin owaisi अब खुलकर अतीक अहमद और मुख्तार अंसारी की बात कर रहे हैं। मुख्तार अंसारी का परिवार जो है वो समाजवादी पार्टी के भी करीब दिख रहा है। उनके जो भाई हैं सिबगतुल्ला, वो समाजवादी पार्टी में शामिल भी हो गए हैं। क्या कहना चाहते हैं आप?
तो ये तो जनता को देखना चाहिए कि समाजवादी पार्टी का वास्तविक चेहरा क्या है। ये जितने भी माफिया हैं ये कहीं और जगह से, कहीं धरती से फट करके नहीं आए हैं। ये सब इन्हीं पार्टियों के द्वारा पाले पोसे गए हैं और इन्हीं पा-, इन्हीं सब पार्टियों के ये जो अनैतिक कृत्यों की के परिणाम ये सब हैं। तो सपा, बसपा, कांग्रेस जैसे राजनीतिक दल को तो प्रदेश की जनता से और देश की जनता से माफ़ी मांगनी चाहिए। इनके कारण से प्रदेश के अंदर या देश के अंदर तमाम लोगों को परेशान होना पड़ा है, तमाम घर उजड़े हैं, तमाम सार्वजनिक संपत्तियों पर इन माफियाओं ने कब्जे प्रारंभ किए और अपनी अनैतिक संपत्ति बनाई और उसके नाम पे लोग कॉमन मैन का, व्यापारियों का, नागरिकों का जीना हराम करते थे। हमारी सरकार ने कार्रवाई की है और हम लोगों ने तो ये भी तय किया है पहली सरकार है हमारी जिसने ऐलान, इस प्रकार का ऐलान किया है कि इन माफियाओं से जितनी संपत्ति हम लोगों ने जब्त की है, जिस पे बुलडोजर चले हैं, उस पे गरीबों की ही आवास बनेंगे और उनके लिए हम फ्री में प्रधानमंत्री आवास योजना लागू करने जा रहे हैं। कितनी बड़ी स्कीम, लाखों गरीबों को हम आवास देंगे उसके माध्यम
अच्छा, एक, एक, एक सवाल, ये आजम खान हो गए, मुख्तार अंसारी हो गए, अतीक अहमद हो गए, ऐसा लगता है कि योगी आदित्यनाथ जी की इनसे पर्सनल दुश्मनी है।
मेरी किसी से पर्सनल दुश्मनी नहीं, मेरी किसी से कोई व्यक्तिगत दुश्मनी नहीं। मैं, मेरा अगले वर्ष, अगले
पर ये देखिए, आज से साढ़े चार साल पहले तो कितने मतलब इनकी दबंगई चलती थी, आपने समाप्ति कर दी है पूरी तरह से।
देखिए, मैं पिछले 25 वर्षों से, यानी मैं अगला वर्ष मेरा 25 साल हो जाएंगे सार्वजनिक जीवन के, 25वां वर्ष मेरा अगला वर्ष होगा और 25 वर्ष में मैंने किसी को भी राजनीतिक रूप से अपना दुश्मन नहीं माना है, किसी को नहीं माना है। कोई मेरा दुश्मन नहीं, सब मेरे मित्र हैं, सब मेरे शुभचिंतक हैं, क्योंकि जो विरोधी होता है वह भी जो बोलता है वह हमें अलर्ट कर देता है। तो स्वाभाविक रूप से मैं सबको ये मानता हूँ, मेरे प्रत्यक्ष और प्रत्यक्ष रूप से सब मेरे शुभचिंतक हैं और मैं उन सब का अभिनंदन करता हूँ। लेकिन अगर मैं, मुझे कोई एक जिम्मेदारी दी गई है तो उस जिम्मेदारी का पूरी ईमानदारी से पालन करूँगा, उससे इतर कोई भी निर्णय नहीं लूँगा और उसी के अनुसार आचरण भी करूँगा। अगर कोई व्यक्ति अन्याय कर रहा है, अत्याचार कर रहा है, मेरा कितना भी नज़दीकी क्यों ना हो, मैं उसके खिलाफ भी वही कार्रवाई करूँगा जो किसी अन्य के खिलाफ करूँगा। और अब तक की सरकार की कार्यपद्धति से ये मुझे लगता है कि प्रदेश ने तो जाना है, देश ने भी इस चीज़ को देखा है।
मैं बढ़ता हूं आगे, क्योंकि 2022 का चुनाव है, ब्राह्मणों को लेकर बहुत कुछ हो रहा है, कई पार्टियां तो ब्राह्मण सम्मेलन कर रही हैं, समाजवादी पार्टी हो गई, बीएसपी हो गई। आपकी सरकार ब्राह्मणों को लेकर क्या सोचती है? क्योंकि विपक्ष आरोप लगाता है कि ब्राह्मणों पे बड़ा अत्याचार हो रहा है।
तो ये लखीम, lakhimpur kheri में दो ब्राह्मण युवक भी मारे गए हैं, वहां क्यों नहीं गए ये लोग?
हम इस समय पूर्वांचल में हैं। जी।
आज तो ब्राह्मण सम्मेलन कांग्रेस के, सपा के, बसपा के जो हो रहे थे, ये सभी ब्राह्मण नेता उन पीड़ित हिंदुओं के पास क्यों नहीं गए जो वहां पर lakhimpur kheri में मारे गए थे?
राहुल गांधी, प्रियंका गांधी वाड्रा
क्यों नहीं गए थे ये लोग? नहीं, सतीश मिश्रा से पूछिए ना, क्यों सतीश मिश्रा जी नहीं गए?
जी,
क्यों नहीं अखिलेश यादव गए? अखिलेश यादव कल गए थे lakhimpur kheri में, आखिर उन पीड़ित ब्राह्मणों के घर क्यों नहीं गए फिर? अगर उनको लगता है कि ब्राह्मण पीड़ित है तो आखिर उनके यहाँ क्यों नहीं गए? और कौन नहीं देखता कन्नौज के नीरज मिश्रा की किस प्रकार से निर्मम हत्या हुई थी, किस प्रकार की निर्मम हत्या हुई थी? कोई बोल सकता है नीरज मिश्रा की निर्मम हत्या को?
नीरज मिश्रा का केवल एक, यानी नीरज मिश्रा ने एक काम किया था कि उसने एक राजनीतिक दल के एक नेता को बूथ कब्जा नहीं करने दिया था
एक, एक फैक्टर चल रहा है कि जी जी जी।
और वो भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता था। आप उसकी निर्मम हत्या कर देंगे।
एक फैक्टर चल रहा है कि मुस्लिम यादव जी।
क्या नीरज मिश्रा ब्राह्मण नहीं थे? क्या संतोष शुक्ला ब्राह्मण नहीं थे जिसका थाने के अंदर जाकर के हत्या कर दी गई थी? तो इन लोगों के वास्तविक चेहरे को समझो, ये वास्तव में है क्या? ये ना ब्राह्मण हितैषी हैं, ये ना हिंदू हितैषी हैं, और सही मायने में इन लोगों के चेहरे को देखना तो ये तालिबान हितैषी हैं और हमेशा तालिबान का लोग समर्थन करते हैं, बाकी किसी का नहीं समर्थन करते।
ये एक, एक फैक्ट, फैक्टर चल रहा है कि मुस्लिम यादव ब्राह्मण एक साथ आ जाएंगे, मुस्लिम, अ, दलित ब्राह्मण एक साथ आ जाएंगे, तो BJP का तो खेल बिगाड़, बिगड़ ही जाएगा।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी सबका साथ और सबके विकास के मंत्र के साथ काम कर रही है। प्रधानमंत्री मोदी जी ने 2013 में ये मंत्र दिया। 2014 में प्रधानमंत्री बनने के बाद उन्होंने अक्सर स इसको व्यवहारिक धरातल पर उतारा भी है। और हम आज भी इस बात को कहते हैं, न जाति न मत न पंथ न संप्रदाय, न छोटा न बड़ा, न क्षेत्र न भाषा, सबका साथ और सबका विकास।
एक नई पार्टी भी आ गई है, काफी, अ, आजकल एक्शन में भी दिखने की कोशिश करती है, आम आदमी पार्टी। उसको, अ, आप कैसे देखते हैं? हालांकि दिल्ली में तो वो सरकार चला ही रहे हैं पिछले काफी सालों से, कैसे देखते हैं आप?
देखिए, हर राजनीतिक दल को जिसने भारत निर्वाचन आयोग के यहाँ अपना रजिस्ट्रेशन कराया है उसको चुनाव लड़ने का अधिकार है। किसी को रोका नहीं जा सकता, रोका भी नहीं, कोई कैसे को रोक सकता है? भारत निर्वाचन आयोग को तय करना है, कोई सरकार को तय करना नहीं होता है। दूसरा, इन लोगों का चेहरा सबके सामने है। दो चेहरे। आम आदमी पार्टी से एक बात के लिए पूछा जाना चाहिए, वह है कि एक लॉकडाउन प्रारंभ होने के बाद यूपी और बिहार के लोगों को दिल्ली से जबरन बिजली पानी का कनेक्शन काट करके क्यों निकाला गया?
जी,
उनको राशन से वंचित क्यों किया गया?
पर, पर उन्होंने अपनी शुरुआत अयोध्या से ही करी है।
नहीं, मैं क्या कर रहा हूं ना, अब तो अयोध्या सबको याद आ रहा है जी।
जी, सतीश मिश्रा भी गए।
जो राम को नहीं पूछते थे, जो लोग पहले राम को काल्पनिक कहते थे, अब वे भी कहते हैं राम तो हमारे भी है। हमने कहा बोलो ना, कौन जरूरत है, तो हमारी वैचारिक विजय है ही। जो लोग कहते थे अयोध्या में राम जन्मभूमि के लिए कि वहां पर ये, यानी मैं उस शब्द का प्रयोग नहीं करना चाहता हूं, जो लोग पहले राम के को काल्पनिक कहते थे, आज वे सभी लोग राम राम चिल्ला रहे हैं। तो स्वाभाविक रूप से उन्होंने हमारी विचारधारा को स्वीकार किया है, राम के सार्वभौमिक व्यवस्था को स्वीकार किया है। राम शाश्वत हैं, राम सत्य हैं, राम भारत के अंदर धर्म के प्रतीक हैं।
जी।
आज उसको उन्होंने भी स्वीकार किया है। और हम लोग इस बात को मानते हैं कि ये सभी लोग अपने को इस बात को मान लेंगे हम एक सच्चे भारतीय हैं, एक सच्चे हिंदू हैं, तो हमारी वो सबसे बड़ी विजय होगी।
जी।
और हमारी जो अगली एक्सरसाइज है उसी तरफ जा रही है। एक दिन वे लोग जरूर मानेंगे।
सबने मान लिया प्रभु राम को, आप कह रहे हैं सबने मान लिया, लेकिन ओवैसी ने नहीं माना। वो अभी भी कहते हैं, वहां जाते हैं तो अयोध्या को फैजाबाद लिखते हैं। वो कहते हैं कि वहां मस्जिद थी, है और रहेगी। सब अपने अपने ढंग से देख लें अयोध्या को।
देखिए, ओवैसी अब ये सपने में देख रहे होंगे, ये तो तय है कि अयोध्या अयोध्या ही रहेगी। हाँ, हैदराबाद भाग्यनगर जरूर बनेगा।
जी। चलिए, आप हैदराबाद को भाग्यनगर बना रहे हैं, लेकिन ये अब्बा जान से आपको इतनी तकलीफ क्यों हो गई? आपने विधानसभा में भी अब्बा जान बोला, फिर बोला ये अब्बा जान बोलने वाले सारे राशन खा जाते थे। अब कहा जा रहा है कि आप समुदाय विशेष को, एक धर्म को टारगेट कर रहे हैं इससे।
धर्म को धर्म विशेष को नहीं, मैं जनता के सामने, प्रदेश की जनता के सामने इन लोगों के आचरण को प्रस्तुत करना चाहता था।
जी।
मैंने किसी व्यक्ति का नाम नहीं लिया। एक, मैंने इस बात को कहा था कि वैक्सीन लगाने के लिए हो सकता है कि अपने अब्बा जान को देखे होते तो संभवतः वैक्सीन का विरोध नहीं करते। मैंने बात कही, किसी पे भी लागू हो सकता है। दूसरा, अब्बा जान कोई असंसदीय शब्द नहीं है और मैंने विधान परिषद में यही बात कही थी। मैंने कहा अगर अब्बा जान असंसदीय शब्द है तो नेता प्रतिपक्ष विधान परिषद में श्री अहमद हसन जी हैं, मैंने उनसे कहा अगर अब्बाजान असंसदीय शब्द है आप बताइए। उन्होंने कहा नहीं। तो मैंने कहा फिर आपकी पार्टी विरोध क्यों कर रही है? आ गया ना ये दोहरा आचरण आप लोगों का, यानी मुस्लिम वोट चाहिए, अब्बाजान से परहेज है। और देखिए ये सब यानी अंदर अंदर
नहीं, अब्बा अब्बा जान का मैं संदर्भ आपको बताता हूं। इसका एक पॉलिटिकल संदर्भ ये है, आपने एक मेरे इंटरव्यू में कहा था कि जब ओवैसी ने बोला था कि 19% इस बार डिसाइड करेगा, आपने बोला कि 81% फिर चुपचाप नहीं बैठेगा, तो अब्बा जान को उस संदर्भ में देखा जा रहा है।
देखिए, अब्बा जान का अब्बा जान का कोई ध्रुवीकरण का कोई प्रयास नहीं था।
ये ध्रुवीकरण का प्रयास है। जी जी
अब्बा जान का प्रयास यही था कि एक जनता के सामने असलियत आनी चाहिए कि मुस्लिम वोट इनको चाहिए लेकिन अब्बा जान से इनको परहेज है।
जी।
दूसरा, क्या ये सच नहीं था? 2014 के पहले देश के अंदर और 2017 के पहले प्रदेश के अंदर भी हर मुस्लिम पर्व और त्यौहार मनाए जाते थे, सरकारी आयोजन होते थे, लेकिन हिंदू पर्व और त्योहारों को दंगों की भेंट चढ़ा दिया जाता था। आज ऐसा तो नहीं है। आज तो प्रदेश के अंदर सारे पर्व और त्यौहार शांतिपूर्ण तरीके से मनाए जा रहे हैं। यानी ये लोग इफ्तार की पार्टी गोल टोपी पहन करके करें तो ठीक, अगर हम लोग कहें कि नहीं भाई कावड़ यात्रा भी निकलनी चाहिए तो बुरा। ये दोहरा चरित्र कैसा जी? ये दोहरी यानी जन्माष्टमी ये, ये लोग अपने को यदुवंशी यदुवंशी कहते थे, लेकिन थानों में इन्होंने जन्माष्टमी को बैन कर दिया था। जन्माष्टमी के पर्व और त्योहार को नहीं इन्होंने होने दिया था। थानों में, जेलों में एक ही तो पर्व होता था, थानों में, तहसीलों में। हमारी सरकार ने फिर से उसको प्रारंभ किया है। तो इनका ये दोहरा चरित्र सामने आना चाहिए था और इसीलिए हमने कहा था, ये लोग जो बोलते थे, इनका जो आचरण था, गरीब का राशन ये लोग खाते थे और गरीब का राशन खा करके और फिर उन लोगों को और भी गरीब बनाते थे। 2017 के बाद उत्तर प्रदेश के अंदर भूखमरी से कोई मौत नहीं हुई, क्योंकि हर गरीब का राशन कार्ड बन चुका है, उसको सरकार की योजनाओं से जोड़ दिया गया है। तो सरकार पूरी ईमानदारी के साथ, पूरी प्रतिबद्धता के साथ अपनी योजनाओं को उन तक पहुंचा रही है और पहुंचाने का कार्य सरकार ने किया है।
जी, क्या आपको लगता है 2022 के चुनाव में किसान बड़ा फैक्टर होगा? क्योंकि लगातार राकेश टिकैत भी यहां पर कार्यक्रम कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि इस बार भारतीय जनता पार्टी को वोट की चोट देनी है।
देखिए तो अभी
एक पॉलिटिकल एजेंडा तो बन ही गया है किसान, अब किसान फैक्ट, किसान आंदोलन।
देखिए किसान, किसान को पॉलिटिक, किसान भारत की राजनीति का हिस्सा बहुत पहले से है, लेकिन किसान के लिए ईमानदारी से अगर किसी ने किया है तो प्रधानमंत्री मोदी जी ने किया है। याद करिए, जो धरती माता हमारे अन्नदाता किसानों को अन्न उत्पन्न करके देती है, उस धरती माता की सेहत का ख्याल रखना है, उसके लिए सॉइल हेल्थ कार्ड योजना प्रधानमंत्री मोदी जी ने जारी की देश के अंदर। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के माध्यम से हर एक किसान की फसल का बीमा का कवर हो सके, इसकी गारंटी प्रधानमंत्री मोदी जी ने दिया। दशकों से लंबित सिंचाई की परियोजनाओं को पूरा करने का कार्य भी किसी ने किया तो प्रधानमंत्री मोदी जी के समय हुआ। और
पर ये कानून के विषय में क्या आप, जी जी जी।
एमएसपी, देखिए एमएसपी की घोषणा उन्नीस सौ सड़सठ में जरूर हुई थी, लेकिन एमएसपी ईमानदारी के साथ किसान को प्राप्त हो, और एमएसपी का लाभ किसान को मिले, डेढ़ गुना लागत का डेढ़ गुना दाम किसान को मिले, यह भी प्रधानमंत्री मोदी जी के कारण हो पाया है। और प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि हर किसान के खाते में छह हजार रुपये सालाना पहुंचे, हर चौथे महीने दो हजार रुपये हर किसान के खाते में जा रहे हैं। यह कार्य भी किसी ने किया, प्रधानमंत्री मोदी जी ने किया है। मैं नहीं समझ पा रहा हूं, इतना कार्य आज़ादी के बाद किसी भी सरकार ने नहीं किया। और प्रदेश के अंदर हम लोग आए थे, आने के तत्काल बाद सबसे पहला काम हमारी सरकार ने क्या किया था? किसानों का कर्ज माफी का, लघु और सीमांत किसानों का एक लाख तक का कर्ज माफ करने का काम किया था। राज्य की आर्थिक स्थिति ठीक नहीं थी, तब भी हमने को लघु ने उस पर निर्णय लिया था।
जी।
यही नहीं, प्रदेश के अंदर दशकों से लंबित सिंचाई की परियोजनाओं को पूरा करने का काम भी किया गया। लगभग इस समय हम 22 से 25 लाख हेक्टेयर लैंड को अतिरिक्त सिंचाई की सुविधा तो उपलब्ध करा रहे हैं। प्रोक्योरमेंट पहले आड़तियों के माध्यम से होता था, किसानों को सीधे एमएसपी का लाभ मिल सके, यह काम भी सरकार ने किया है। और गन्ना किसानों के लिए तो ऐतिहासिक कार्य हुआ, एक लाख पैंतालीस हजार करोड़ रुपए का गन्ना मूल्य का भुगतान प्रदेश के अंदर हुआ है। क्या इससे पहले किसी ने इस प्रकार के कार्य किए? नहीं, क्योंकि नियत साफ थी ही नहीं। दशकों तक, मही वर्षों तक किसानों को गन्ना मूल्य का भुगतान नहीं हो पाता था। और इसलिए ये लोग आज किसान को कितना भी भुनाने का प्रयास करेंगे, उत्तर प्रदेश के अंदर उत्तर प्रदेश का किसान बहुत जागरूक है, वह जान रहा है कि किसने किसानों का सही मायने में हित किया है। इसलिए किसी के बहकावे में हमारा अन्नदाता किसान नहीं आने वाला है।
लेकिन देखिए, लेकिन ये पॉलिटिकल इशू, ये पॉलिटिकल इशू आप देख ही रहे हैं, खुद बन गया। राकेश टिकैत कह रहे हैं कि हम BJP के नेताओं को गांव में नहीं घुसने देंगे। इस बार मुसलमान और जाट एक हो जाएगा तो पश्चिमी उत्तर प्रदेश के अंदर BJP को हरा देगा और ऐसे ही प्रदेश भर में होगा। अब लगता है कि लखीमपुर में हो गया तो वहां पर भी ये मामला एक्टिवेट हो जाएगा, यानी पश्चिम से पूर्वांचल तक ले आएंगे इसको।
देखिए देखिए हम तो चाहते हैं पूरा प्रदेश एकजुट हो,
जी।
सरकार के कार्यों पर सरकार को वोट दें। हमने काम किया है तो हमें समर्थन दें, अपना वोट दें, नहीं किया है तो हमें खारिज करें, हमें कोई आपत्ति नहीं होगी। लेकिन कुछ जख्म ऐसे होते हैं जो कभी भरे नहीं जा सकते। मुजफ्फरनगर में जो दो नौजवान जाट नौजवान मारे गए थे, वहां का जाट समुदाय क्या इसको भूल जाएगा? सपा के इन कृत्यों को और सपा के साथ गठजोड़ करके अव्यवस्था फैलाने वाले लोगों को क्या माफ कर देगा? कितनी व्यापक प्रतिक्रिया हुई थी।
वो कह रहे थे खाई पैदा हुई थी तब अब अब पुल बन रहा है उस पर।
ओह, हर व्यक्ति जानता है कि ये लोग पुल नहीं बनाने वाले हैं। ये लोग पुल बनाने का काम क्या करेंगे? नीचे पटरा बिछाएंगे, फिर उसके ऊपर जो है कंक्रीट और बालू डालेंगे, फिर उसके ऊपर छड़ लगा लगाएंगे, यानी जिससे जैसे पटरा गिरेगा, हटेगा तो छत नीचे गिर जाएगी, लोग उसके नीचे फिर दब जाएंगे।
जी।
ये लोग यही साजिश करना चाहते हैं। और ऐसे पुल पर सवारी होकर के कोई भी पश्चिमी उत्तर प्रदेश का व्यक्ति नहीं जाना चाहेगा, कोई भी प्रदेशवासी नहीं जाना चाहेगा, क्योंकि उसे मालूम है इनके बहकावे में आकर के प्रदेश को हमने दंगाग्रस्त प्रदेश बना दिया था, अपराधग्रस्त प्रदेश बना दिया था, भ्रष्टाचार युक्त प्रदेश बना दिया था। देश के अंदर उत्तर प्रदेश के नौजवान के सामने पहचान का संकट आया था और आज ऐसा कोई संकट प्रदेश के अंदर नहीं, कोई दंगा नहीं, कोई फसाद नहीं, कोई अराजकता नहीं, कोई अव्यवस्था नहीं।
जी।
और समस्या के समाधान के लिए सरकार हर समय हर दिन तत्पर है। इसलिए जनता इन सब चीज को जान रही है। और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में माताओं और बहनों को जो सुरक्षा की गारंटी मिली है, इसको मुझे नहीं लगता है कि इनकी कहीं दाल गलने वाली है।
एक सवाल, क्योंकि आखिरी दौर की ये बातचीत है, यूपी में इलेक्शन है, विपक्ष तो बहुत कुछ कह रहा है, लेकिन खासतौर पर कांग्रेस पार्टी योगी आदित्यनाथ को लेकर बहुत मुखर है। प्रियंका वाड्रा तो डेरा डाले हुए हैं, राहुल गांधी कहते हैं कि जो नफरत करे वो योगी कैसा, उन्होंने ट्वीट किया ये।
देखिए, राहुल जी को स्वयं पता नहीं होता है कि वो क्या बोलना चाहते हैं। उन्होंने जब केरल में गए थे तब उन्होंने उत्तर प्रदेश के बारे में भी कहा था। तनिक तो उनको कृतज्ञता का भाव उनके मन में होता है। जिस उत्तर प्रदेश ने उनकी तीन-तीन पीढ़ी को सत्ता, सत्ता के शीर्ष सिंहासन पर पहुंचाया है, उस उत्तर प्रदेश को इन्होंने कोसा है केरल में जाकर के। वहां पर उत्तर प्रदेश के एक नाग, प्रत्येक नागरिक को इन्होंने गाली दी है। उत्तर प्रदेश इसको कैसे विस्मृत कर सकता है? उत्तर प्रदेश का सौभाग्य है कि राम और कृष्ण यहां जन्म हुए, ये उनकी लीला भूमि भी है। और मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम और श्री कृष्ण के प्रति जिस प्रकार की टिप्पणी 2005 में सुप्रीम कोर्ट में अपने शपथ पत्र के माध्यम से कांग्रेस सरकार ने दिया था, क्या ये उत्तर प्रदेशवासी भूल जाएगा कांग्रेस के इस कृत्य को? जब ये देश से बाहर जाते हैं तब भारत की निंदा करते हैं, क्या इनके इस कृत्य को भूल पाएंगे? तो मेरे प्रति बोल रहा है तो कौन बुरी बात, जो राम और कृष्ण को नहीं छोड़ते हो योगी के खिलाफ बोलें तो उसमें कौन वो बुरी बात है जी। मैं उसको जानता हूं, क्योंकि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बोलते हैं तो विदाउट ब्रेन बोलते हैं, जो उनको लिख के दे दिया जाता है।
लेकिन अब तो बड़े एक्शन में है, उन्होंने मुख्यमंत्री बदल दिए, पंजाब के मुख्यमंत्री को बदल दिया है, उन्होंने नया मुख्यमंत्री ले आए हैं, अब वो डिसाइसिव हो रहे हैं राहुल जी।
हो तो वही कह रहे हैं ना, तो इसीलिए तो वहां पे तय नहीं हो पा रहा है कि आगे कैसे चलना है। वो बेचारे भागे भागे फिर रहे हैं, भागे भागे फिर रहे हैं, पंजाब में उनके लिए ठिकाना नहीं मिल पा रहा है।
मैं
हम लोग तो चाहेंगे कि ये लोग इसी प्रकार की से डायनेमिक बने जिससे कम से कम पंजाब के अंदर कांग्रेस जिस रसातल की तरफ जा रही थी उसको रसातल में ले जाने के लिए किसी अन्य दल की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, दोनों भाई बहन पर्याप्त हैं उसके लिए।
अच्छा, एक सवाल मैं पूछना चाहता हूँ, पंजाब के मुख्यमंत्री से तो आपकी कई बार कई कभी कभार मुलाकात हुई होगी, कैसे व्यक्ति लगते हैं आपको, पुराने पूर्व मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह?
देखिए, कैप्टन अमरिंदर सिंह एक जनाधार वाले नेता थे, साफ गोई वाले नेता थे, और मुझे लगता है कि भारत की सुरक्षा के लिए
जी। जी।
पूरी तरह संवेदनशील व्यक्ति थे, इसमें कोई संदेह नहीं। आप याद करिए कि एक सीमावर्ती राज्य के बारे में कांग्रेस ने जो ये निर्णय लिया है, देखिए किसी भी पार्टी को निर्णय लेने का अधिकार है, लेकिन जिस संवेदनहीनता के साथ और जिस प्रकार के तत्वों के कहने पर, खासतौर पर जो लोग वहां के पाकिस्तान के सेनाध्यक्ष के साथ कलबैया करते हैं, उनके कहने पर आप चीफ मिनिस्टर को डिस्टर्ब करेंगे, ये बहुत ही यानी खतरनाक प्रवृत्ति है जी। इसके बारे में सोचना चाहिए वहां की क्या स्थिति।
सिद्धू जी तो आपके मित्र रहे होंगे जब वो अमृतसर से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे BJP के, आप गोरखपुर से थे
देखिए संसद, संसद में, संसद में वह मित्रता अलग है, लेकिन हमारी मित्रता हमारी राष्ट्र की सुरक्षा में जो है कहीं आड़े आती है तो हम मित्रता को दरकिनार करके पहले हम देश की सुरक्षा को देखेंगे।
जी,
देश का जो दुश्मन है वो हमारा भी दुश्मन है, वो हमारा मित्र नहीं हो सकता है। जो हमारे निर्दोष सैनिकों पर हमला करे, भारत की सीमा में घुसपैठ करवाए, वो देश का मित्र कैसे? वो देश का दुश्मन है। और जो देश का दुश्मन वो हमारा दुश्मन, जो देश का मित्र वो हमारा मित्र, और हम इससे कभी अपने आप को अलग नहीं कर सकते।
तो मतलब कैप मतलब जो कैप्टन अमरिंदर सिंह ने बोला उन बातों को सीरियसली लेना होगा जो खासतौर पर उन्होंने बोला।
ये सच्चाई है, स्थापित सत्य है।
मैं आगे बढ़ता हूं। अखिलेश यादव जी 12 तारीख से अपनी जन यात्रा को शुरू कर रहे हैं। शिवपाल यादव भी उनसे समझौता करना चाहते थे, उन्होंने 11 तारीख तक की डेडलाइन दी है। कैसे देखते हैं आप, चाचा भतीजा तो साथ में नहीं आते हुए दिख रहे अभी तो?
देखिए, ये उस राजनीतिक दल का अपना घर की समस्या है। शिवपाल जी वरिष्ठ नेता हैं और मुझे लगता है कि अभी तो मैं देख रहा था lakhimpur kheri के मामले में, मुझे लगता है कि सपा से बड़ा डेलीगेशन शिवपाल जी का था, जो मुझे बताए।
जी, हजार लोगों के करीब थे उधर उनके साथ
हाँ, मुझे लगता है कि नहीं पाँच छः हज़ार लोग रहे होंगे। पाँच छः हज़ार लोगों के साथ सपा के उसमें तीन सौ चार सौ लोग थे, उनके साथ पाँच हज़ार छः हज़ार लोग थे।
जी जी
तो जनाधार बताता है कि भाई किसके साथ कितने लोग हैं। तो इतना बड़ा नेता, एक लंबा अनुभव उनके साथ है, और ठीक है उनकी अपनी व्यक्तिगत परेशानी हो सकती है, व्यक्तिगत छवि हो सकती है, लेकिन सपा के लिए उनका कंट्रीब्यूशन को नकारा नहीं जा सकता है। और उनको जिस तरीके से उन्होंने दरकिनार किया है, जिस तरीके से उनको जो है अपमानित किया है, जो नेताजी के साथ में, मुलायम सिंह जी के साथ में कदम से कदम चला करके सम विषम परिस्थितियों में काम किए हों, उनको जिस तरीके से इन्होंने आज वहां से अपमानित करके बाहर का रास्ता दिखाया है, वो बहुत ही दर्दनाक है। और मुझे लगता है कि वो उन राजनीतिक दल का मामला है, वो किसके साथ समझौता करें ना करें, उनको लें ना लें, उनका अपना मामला है।
जी।
लेकिन कम से कम नेता के नाते नहीं, चाचा के नाते कम से कम उनको सम्मान तो देते। लेकिन वो चमचा
आप अनुरोध कर रहे हैं अखिलेश जी से कि उनको सम्मान दे दे।
नहीं, हम, हम कैसे बोल सकते हैं?
जी।
लेकिन एक सामान्य संस्कार होता है कि भाई अपने से बड़ों का सम्मान करो भाई।
अब मैसेज पब्लिक में क्या है कि देखिए, अखिलेश जी ने पिता को भी पहले इसी ढंग से जो है पिता के साथ व्यवहार किया, आज चाचा के साथ भी यही व्यवहार उन्होंने कर दिया है। अब जो अपने परिवार के बड़े बुजुर्गों का सम्मान न कर पा रहा हो, क्या उम्मीद कर सकते हैं आप उनसे कि वह अपने पार्टी के अन्य लोगों के साथ और फिर प्रदेश की 25 करोड़ जनता के साथ कैसा व्यवहार उनका होगा, ये तो हर व्यक्ति जानता है।
यो, योगी जी, एक मिथक था कि नोएडा कोई सीएम नहीं जाता, लेकिन आपने वो मिथक तोड़ा। एक मिथक ये भी है कोई सीएम रिपीट नहीं होता, क्या कहना चाहते हैं आप?
देखिए,
कोई सरकार रिपीट नहीं होती उत्तर प्रदेश में
देखिए, नोएडा भी मैं गया हूं और मैं नोएडा कम से कम आधा दर्जन बार गया हूं।
जी।
बिजनौर भी मैं गया हूं, लगभग आधा दर्जन बार गया हूं। दोनों के बारे में कहा जाता था, लेकिन हम लोग दोनों जगह गए हैं और मैं यही मिथक तोड़ने के लिए राजनीति में आया हूं कि उत्तर प्रदेश के अंदर हम लोग फिर से आएंगे, कहीं कोई संदेश में नहीं होना चाहिए। और उसी मिथक को तोड़ने के लिए मैं नोएडा गया था और वही मिथक तोड़ने के लिए मैं बिजनौर भी गया था।
अगर आपको वापस आना है तो पॉलिटिकल पंडित कहते हैं कई विधायकों की टिकट काटनी पड़ेगी।
देखिए, ये चीज़ें एक विधायक की समस्या को भी हमें समझना होगा। वो मेहनत करता है, पूरा परिश्रम करता है, उसके पास सीमित ताकत है। हम चुने गए जनप्रतिनिधियों को ये मान लेते हैं कि उनके पास असीमित ताकत है, नहीं, बहुत सीमित ताकत है। अपेक्षाएं उनसे ज्यादा हो जाती है और अपेक्षाएं ज्यादा जब हो जाती हैं तो फिर लोग उसके अनुसार फिर उसको देखते, देखने का प्रयास करते हैं। अगर जनप्रतिनिधि अपने क्षेत्र में सक्रिय रहा है, जनता के सुख दुख में सहभागी बना है
जी,
और सम विषम परिस्थितियों में उसकी उपस्थिति रही है, तो हमें उन स्थितियों को वहां देखना चाहिए। हाँ, पब्लिक परसेप्शन एक मायने रखता है, क्या स्थितियां बनेंगे अभी इसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता है।
तो टिकट काटे जाएंगे।
हमारे पास पूरी रिपोर्ट आएगी, पार्टी बैठ करके इसके बारे में बाद में तय करेगी।
अफगानिस्तान में तालिबान की वापसी हुई, हमने देखा कि उत्तर प्रदेश में कई नेताओं और धार्मिक संगठनों ने, आपने भी इसकी बात करी, इसका समर्थन शुरू कर दिया। ये थॉट प्रोसेस, ये मानसिकता क्या है? क्या वाकई ये प्रदेश के लिए या फिर पूरे देश के लिए खतरनाक है?
देखिए, जो लोग तालिबान का समर्थन कर रहे हैं
जी, इसमें कई मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स भी हैं।
ये लोग उत्तर प्रदेश के अंदर हिंदू और सिखों को लड़ाने का कार्य कर रहे हैं। यहाँ पे जातीय वैमनस्यता पैदा करने का, वर्ग संघर्ष पैदा करने का प्रयास कर रहे हैं और दबे मुंह तालिबान का समर्थन भी कर रहे हैं। इनके इस दोहरे चरित्र को हमें देखना होगा और इनके इस दोहरे चरित्र से प्रदेश की जनता को भी, देश की जनता को बहुत कुछ जानना चाहिए।
आखिरी दो सवाल हैं जो मैं अगर गोरखपुर पर सवाल ये वाले नहीं पूछूंगा तो गोरखपुर की जनता मुझे माफ नहीं करेगी। धार्मिक टूरिज्म के लिए गोरखपुर बहुत महत्वपूर्ण है, क्या आपको लगता है कि इसको लेकर एक स्पेशल योजना, एक विशेष योजना बननी चाहिए?
देखिए, गोरखपुर महायोगी गोरखनाथ जी की पावन तपस्थली है। प्रतिवर्ष लाखों श्रद्धालु यहाँ पर आते हैं और गोरखपुर को अगर हम केंद्र बिंदु मान करके चलें
जी,
तो यहाँ से डेढ़ से दो घंटे की दूरी पर श्री राम जन्मभूमि पड़ती है। एक घंटे की दूरी पर भगवान बुद्ध की महापरिनिर्वाण स्थली पड़ती है। एक घंटे की दूरी पर भगवान बुद्ध की जन्मस्थली लुम्बिनी पड़ती है। संत कबीर नगर जो निर्माण स्थली है संत कबीर की, गोरखपुर से आधे घंटे की दूरी पर पड़ती है। काशी गोरखपुर वाराणसी राजमार्ग के बनने के बाद काशी की दूरी मुश्किल से ढाई घंटे के अंदर पूरी की जा सकती है। जैन तीर्थंकरों की पावन भूमि भी यह क्षेत्र रहा है। तो यहाँ पर स्पिरिचुअल टूरिज्म के लिए भी और हेरिटेज टूरिज्म के साथ साथ इको टूरिज्म के लिए व्यापक संभावनाएं हैं। हमारे यहाँ रामगढ़ ताल एक बेहतरीन झील यहाँ पर है, जहाँ पर वाटर स्पोर्ट्स की कार्रवाई को हम बहुत शीघ्र प्रारंभ करने जा रहे हैं। गोरखपुर से सटे ही जनपद संत कबीर नगर जनपद में बखिरा झील है। मुझे लगता है कि देश की बड़ी झीलों में उसकी गिनती होती है। उसके पुनरुद्धार की भी एक कार्य योजना हमारे स्तर पर प्रारंभ हो रही है। सोहगी बरवा और उससे सटे हुए क्षेत्र इको टूरिज्म के एक बहुत बड़े केंद्र यहाँ पर हैं। और हेरिटेज टूरिज्म के दृष्टि से अगर आप देखेंगे तो चौरी चौरा की ऐतिहासिक घटना गोरखपुर में घटित हुई थी। डोहरिया की घटना आज़ादी के असहयोग आंदोलन के दौरान गोरखपुर में घटित हुई थी। ऐसे दर्जनों ऐसे स्थल हैं जहां पर गोरखपुर में इन सभी प्रकार की टूरिज्म के लिए अपार संभावनाएं हैं। और यहीं पे नहीं, हमने पूरे प्रदेश के अंदर स्पिरिचुअल टूरिज्म को बढ़ाने के लिए, हेरिटेज टूरिज्म को बढ़ाने के लिए और इको टूरिज्म को बढ़ाने के लिए भी व्यापक पैमाने पे कार्य किए हैं। और उत्तर प्रदेश के अंदर इसकी व्यापक संभावनाएं हैं और इसको आगे बढ़ाने में हमें काफ़ी हद तक मदद भी मिली है।
मेरा आखिरी सवाल आपसे यही होगा कि गोरखपुर में आ, हमने पहले देखा था कि जापानी बुखार से काफ़ी बच्चों की जान चली जाती थी, लेकिन अब ये समस्या काफ़ी हद तक हल हो गई है। कैसे देखते हैं आप इसको?
देखिए, ये देश के अंदर एक सफल मॉडल है। इंसेफ्लाइटिस, ये जापानी इंसेफ्लाइटिस नहीं, एक्यूट इंसेफ्लाइटिस भी था।
तो इंसेफ्लाइटिस के उन्मूलन के लिए प्रदेश सरकार ने जो रणनीति बनाई, मैं इसके लिए प्रधानमंत्री मोदी जी का आभारी आभारी हूँ कि उनका मार्गदर्शन रहा। स्वच्छ भारत मिशन और जल जीवन मिशन, ये दो मिशन ऐसे थे जिसने प्रभावी ढंग से जिसको लागू करने के बाद हम लोगों ने यहाँ पे न केवल इंसेफ्लाइटिस की समस्या का समाधान किया है। देखिए 2017 के पहले यानी 1977 से 2017 के बीच इन 40 वर्षों में हर वर्ष गोरखपुर बस्ती समेत 38 जनपद यानी कमिश्नरी के साथ 38 जनपद ऐसे थे जहां पे इंसेफ्लाइटिस से मौत 2000 2500 मौत हर वर्ष होती थी और मौत इसी इन्हीं महीनों में होती थी। 15 जुलाई से सिलसिला प्रारंभ होता था और 15 नवंबर के बीच में ये मौतें होती थी। 2000, 2500, 3000 तक मौतें होती थी एक से 15 वर्ष तक के बच्चों की। हम लोगों ने यहाँ पर अंतर विभागीय एक समिति गठित की और उसको न केवल शासन स्तर पर बल्कि जनपद स्तर पर भी बनाया, लागू किया।
जी।
स्वच्छ भारत मिशन में उन प्रभावित क्षेत्रों में हर घर में टॉयलेट उपलब्ध करवाए। स्वच्छ भारत मिशन के अंतर्गत सामुदायिक शौचालय भी बनाए और जल जीवन मिशन के अंतर्गत उन परिवारों को शुद्ध पेयजल की आपूर्ति की व्यवस्था भी की। हमने अपने हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को भी की, की भी स्ट्रेंथन की वहाँ पे और भी अन्य तमाम प्रकार के कार्यक्रम अलग अलग विभागों के द्वारा चलाए गए। नौ विभागों को मिलाकर के हम लोगों ने सब कार्यक्रम चलाया था, वो आज भी चल रहा है। और आज मुझे इस बात को कहने में गौरव की अनुभूति है कि जो कार्य 40 वर्षों में पिछली सरकारें नहीं कर पाई, हमारी सरकार ने इंसेफ्लाइटिस के उन्मूलन के माध्यम से यहाँ के बच्चों को उनकी प्रतिभा और ऊर्जा का लाभ ये देश भविष्य में ले सकेगा, इसके लिए उन सब की जीवन को बचाने में हमारी सरकार ने योगदान किया है और वह आज यहाँ पे सभी बच्चे सुरक्षित हैं। एक गोरखपुर का यह मॉडल कोरोना कालखंड में यूपी को भी एक मॉडल स्टेट के रूप में स्थापित करने में हमें मदद किया है और हम लोगों ने इसलिए कोरोना प्रबंधन का जो बेहतरीन कार्य यूपी में हुआ है वह मॉडल गोरखपुर का यही मॉडल था।
वैक्सीन का एक रिकॉर्ड नंबर सामने आया है।
हाँ, 11 करोड़ से अधिक लोगों को हम वैक्सीन दे चुके हैं और मुझे लगता है कि लगभग 8 करोड़ के आसपास लोगों के हम टेस्ट भी अब तक कर चुके हैं।
जी, ये बातें इसलिए लाना यहाँ पे जरूरी था कि अक्सर सबका ध्यान जो है वो उसी पर जाता है जो हेडलाइन होती है, लेकिन बाकी उसके इर्द गिर्द क्या हो रहा है उसको भी बताना बेहद जरूरी होता है देश की जनता के लिए। इस समय हम जहां से कार्यक्रम कर रहे हैं ये गंभीरनाथ ऑडिटोरियम है और इसका भी निर्माण जो है वो पिछले साढ़े चार सालों में ही हुआ है। योगी जी, आप, आप आए हमारे कार्यक्रम में, आपने हिस्सा लिया, लेकिन लखीमपुर पे मैं जरूर आपसे आखिरी सवाल पूछूंगा, कठोर से कठोर कार्रवाई होगी, ढिलाई नहीं बरती जाएगी?
देखिए, हर व्यक्ति हमारी सरकार की कार्य पद्धति को देखता है।
जी।
कानून सुरक्षा के लिए है।
सुरक्षा सबको, लेकिन अगर कोई कानून को अपने हाथ में लेगा तो फिर किसी भी प्रकार की रियायत किसी के लिए नहीं, और कानून के हिसाब से जो दोषी होगा कठोरतम कार्रवाई उसके खिलाफ होगी।
अगले कुछ दिनों में हम बड़ी कार्रवाई देखेंगे।
मैं क्या देख रहा हूं ना, आप देखेंगे कि जो दोषी होगा, कोई भी हो, अगर कोई भी दोषी होगा, हम माननीय उच्चतम न्यायालय की स्थापित रूलिंग का ध्यान में रख करके जिसके खिलाफ साक्ष्य मिलेंगे वह जेल जाएगा और उसके खिलाफ कार्रवाई होगी।
जी। बहुत बहुत शुक्रिया योगी जी, आपने News18 पर अपना समय दिया और विस्तार से हर विषय पे बात करी। आखिरी वर्ड आप कोई कहना चाहें तो।
अमित जी, आपको और आपकी पूरी टीम को गोरखपुर आगमन पर और योगीराज बाबा गंभीरनाथ प्रेक्षागृह में इस आयोजन के लिए मैं हृदय से धन्यवाद देता हूं, आपका अभिनंदन करता हूं। योगीराज बाबा गंभीरनाथ जी 19वीं सदी के बहुत सिद्ध योगी थे और एक बहुत प्रसिद्ध संत ने उस समय उनके बारे में कहा था, योगीराज श्यामाचरण लाहिड़ी ने कहा था कि हिमालय की तलहटी में योगीराज बाबा गंभीरनाथ जैसा सिद्ध पुरुष नहीं, जिनमें इस सृष्टि को लय और प्रलय दोनों की क्षमता है, वह कोई एक सिद्ध संत है, योगीराज बाबा गंभीरनाथ जी हैं। और ये बाबा गंभीरनाथ जी के नाम पर स्थापित प्रेक्षागृह में आपने कार्यक्रम किया है। मैं आप सबका अभिनंदन करता हूँ। धन्यवाद जी।
बहुत बहुत शुक्रिया योगी जी।
बहुत बहुत धन्यवाद मुख्यमंत्री जी इस मंच पर आने के लिए, बेबाकी से सभी सवालों का जवाब देने के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया अमीश जी आपका इस सत्र का संचालन करने के लिए।
माननीय मुख्यमंत्री जी से अनुरोध है कि आप बस थोड़ी देर स्टेज पर और बने रहे। हम एक स्मृति चिन्ह, एक मोमेंटो भेंट करना चाहेंगे News18 की तरफ से। अमीश जी प्लीज।
एक बार जोरदार तालियां हो जाएं।
तालियों की गड़गड़ाहट से गूंज उठे ये सभागार।
तो माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी आपके बीच मौजूद थे, सभी सवालों का उन्होंने जवाब दिया।
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का बेबाक इंटरव्यू।
वो सारे सवाल जो आपके मन में चल रहे थे, उत्तर प्रदेश आगे किस दिशा में बढ़ रहा है, उत्तर प्रदेश कैसे उत्तर प्रदेश बनेगा, इसका भी उन्होंने इस मंच पर खाका आपके सामने रखा।
News18 से बोले कि किसी भी दोषी को बख्शा नहीं जाएगा, जिसके खिलाफ साक्ष्य मिलेगा उसे जेल होगी, चाहे वो कोई भी हो। Lakhimpur मामले में ये।
और।